27 साल बाद 19 सतंबर 2023 को लोकसभा में महिला अरक्षण बिल को नारी शक्ति वंदन अधिनियम के नाम से पेश किया गया और 20 सितंबर को भारत की नारी को लोकसभा और विदान सभाओं में एक तिहाई आरक्षन की शक्ती देने वाला बल लोकसभा से पहली बार पास हुआ लोकसभा में दो दिन तक चली लंबी बहस के बाद महिला आरक्षन विदेयक पर मुहर लग गई ये विदेयक दो तिहाई भाउमत से पारित कर दिया गया नमस्कार आप देख रहे हैं दा नगरी न्यूज मैं सिद्धी का मनोहर सोनी आपके साथ एतियासिक महिला आरक्षन विदेयक बद्वार को लोकसभा में पारित हो गया बिल के समर्थन में 454 और विरोध में 2 वोट पड़े लगातार 8 गंटे चली चर्चा में पक्ष विपक्ष के 60 सांसदों ने अपने विचार रखे और अपनी अपनी प्रतिक रिया दी इस जरान जादातर विपक्षी पार्टियों ने संसद और विदान सभा में महिलाओ को 33 प्रतेशत आरक्षन देने वाले इस बिल का समर्थन किया साथी इसे जल्द लागू करने और OBC कोटा शामिल करने की मांग की वही सरकार ने इसे बड़ा कदम बताते हुए कहा कि जनगन्ना और परीसिमन जरूरी है इस चर्चा में अमिश्या, केंद्रिय कानून मंत्री अर्जुन राम मेगवाल, स्मृते रानी, सोनिया गांधी, राहुल गांधी समेत कई सांसदों ने अपनी बात रखी अमिश्या ने राहुल गांधी पर निशाना साथ के हुए कहा OBC आरक्षन परीसिमन का मुद्दा या जनगन्ना को लेकर सवाल उठाये जा रहे हैं मैं सबका जवाब देता हूँ सबसे पहला जवाब विदमान सविधान में तीन तरक एस आंसद आते हैं जो सामान्य, SC और ST केटिगरी से आते हैं ये तीनों केटिगरी में अमने महिलाओ का 33 फिस्दी आरक्षन कर दिया है अब एक ती आई सीटों को आरक्षित करना है तो वे सीट कौन तै करेगा अगर वायनाड आरक्षित हो गया तो आप कहेंगे हमने राजनीती की है आगे शाहा ने कहा कि उन्हें लगता है कि सरकार सेक्रेटरी चलाते हैं लेकिन मैं कहता हूँ कि देश सरकार चलाती है आगे केंद्रिय कानून मंत्री अरजुन राम में एकवाल ने कहा कि परिसीमन को लेकर सवाल खड़ा किया जा रहा है परिसीमन के सेक्षन आठ और नौ में ये कहा गया है कि संक्या देकर ही निर्धारन होता है इन तक्निकी चीजों में हम जाएंगे तो आप चाहते हैं कि ये बिल फस जाए लेकिन हम इस बिल को फसने नहीं देंगे सुप्रीम कोट ने तै किया है कि महिला आरक्षन का विशे होरिजॉन्टल भी है और वर्टिकल भी है अब तुरंट तो परिसीमन जणगनना नहीं हो सकती आप कह रहे हैं कि तुरंट दे दीजिए तो वही राउल गानी ने महिला आरक्षन विदेयक का समर्थन किया उन्होंने कहा मेरी नजर में एक चीज इस विदेयक को अपून बनाती है मैं चाहता हूँ कि इस विदेयक में OBC आरक्षन को शामिल किया जाना चाहिए था यह बहुत जरूरी है कि भारत के आबादी के एक बड़े हिस्से महिलाओ के बड़े हिस्से की आरक्षन तक पहुँच होनी चाहिए जो इस विदेयक में नहीं है दूसरा यह है कि विदेयक को लागू करने के लिए नए परिसीमन की ज़रुरत है मेरा विदेयक आज ही लागू हो सकता है दूसरी ओर सोनिया गांधी ने भी लोकसवा में नारी शक्ती वंदन अधिनियम बिल पर चर्चा के दौरान मांग की कि से तुरंत लागू किया जाए उन्होंने बताया कि यह बिल पूर्व पीम राजीव गांधी का सपना है साथ वोटों से राज्यसभा में गिर गया था बाद में इसे पीवी नरसिमहाराव के नेत्रतव वाली कॉंग्रिस सरकार ने पारित कराया इसी का नतीजा है कि स्थानिय निकाय के नतीजे के जरिये 15 लाग चुनी हुई महिलाय नेता है आखिर में केंद्रिय महिला विकास मंत्री स्मृति राणी ने सोनिया गांधी पर नशाना साथ के वे कहा कि हमें बार-बार कहा जाता है कि विशेश परिवार ने सवेधान का थैत्तरवा और चौतरवा संशोधन पारित करवाया लेकिन मैं आभार करती हूँ कि ये पुन्य काम पीवी नरसिम्हाराव ने किया आगे स्मृति राणी ने कहा विपक्ष देश को गुमरा करने की कोशिश कर रहा है इस बिल के मताबिक लोकसभा और राज्यों की विदान सभाओ में महिलाओ के लिए 33 प्रतिशत रिजर्वेशन लागू किया जाएगा लोकसभा की 543 सीटों में से 181 महिलाओ के लिए आरक्षित होंगी ये रिजर्वेशन 15 साल तक रहेगा इसके बाद संसत चाहे तो इसके अवदी बढ़ा सकती है पाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे दनगरी न्यूस शुक्रिया